हाय फ्रेंड्स, मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं Ajay Corner. मैं Aap Sabi ka savagat karta hu अपने यूट्यूब चैनल Ajay Corner में। Hope karta hu कि video आपको पसंद आ रही होंगे। अगर video पसंद आ रही है तो मेरी video को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने friends में भी शेयर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की video.
तो आज हम बात करेंगे rose plant में, और आज की video हमारी दो पार्ट में आएगी। एक पार्ट में हम सीखेंगे कि अपने rose plant को फंगिसाइड और Papteside के अटैक से कैसे बचाना है, और दूसरे पार्ट में ये सीखेंगे कि हम समर में अपने Rose के Plant को कैसे बचाना है। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि rose plant बहुत ही नाजुक Plant होता है, तो इसमें Papteside और, अ, फंगस के सबसे ज़्यादा अटैक होते हैं। वो इसलिए होते हैं क्योंकि जब हम कभी अपने Plant में नाइट्रोजन खाद डालते हैं, या अगर हम कच्चे वाले नाइट्रोजन खाद डालेंगे तो उससे भी स-, फंगस लग सकता है और Papteside के वो आ सकते हैं। और जैसे जब कभी Plant अपने पत्तियां नीचे गिराता है तो उस समय हम उन पत्तियों को हटाते नहीं है, तो उनसे भी हमारे Plant में Papteside और फंगिसाइड का अटैक हो सकता है। इनसे बचने के लिए मैं आप आपको कुछ स्टेप बताऊंगा। हमारा और Plant के बीच में ऐसा कनेक्शन होना चाहिए, अगर आप gardening कर रहे हैं तो ऐसा कनेक्शन होना चाहिए कि हमको पता लग जाए कि हमारे Plant को क्या प्रॉब्लम चल रही है। तो हम इसके लिए सबसे पहला स्टेप ये करेंगे कि सबसे पहले अपने Plant को अगर हमने धूप में रखा है तो धूप से उठा के इसको सबसे पहले शेड में रखेंगे। फिर शेड में ले जाने के बाद इसमें जो इसके चारों ओर सूखी पत्तियां गिरी हैं और जो इसमें जो छोटी छोटी बर्ड देख रहे हैं आप, ये, ये भी सूख गई हैं, इनको भी आप निकाल लें। सबसे पहले सूखी पत्ती निकालना इसलिए जरूरी है क्योंकि हो सकता है कि इसमें कोई हरी पत्तियां भी हो, यानी कि कच्ची पत्तियां, अगर वो पा-, इसमें रहेंगी Plant में तो इसमें फ-, फंगस और लगेगा और Papteside भी जमा हो जाएंगे इसमें, जिससे हमारा Plant पूरा खत्म हो जाएगा। और हरी पत्तियों में और कच्ची चीजों में ज़्यादा लगता है, जैसे नाइट्रोजन खाद आपने कच्ची डाल दी तो उसमें फंगस सबसे ज़्यादा आता है। और दूसरा स्टेप हमने ये करना है कि मार्केट में एक आता है फंगिसाइड पाउडर साफ, आप उस साफ को एक टीस्पून लेने, लेके इस Plant के चारों ओर, इसकी जड़ों में, इसके चारों ओर आराम से डाल लीजिए। इससे हमारा Plant में फंगस और Papteside के वो खत्म हो जाएगा। अगर आप सोच रहे होंगे कि हम इसमें दो या तीन चम्मच डाल देंगे तो हमारा Plant जल्दी रिकवर करेगा, ऐसा कुछ नहीं है। Plant अपने टाइम में ही रिकवर करेगा। अगर आप इसमें ज़्यादा डालोगे तो हो सकता है कि Plant में कुछ और बीमारी लग जाए और Plant मर जाए, इसलिए आप एक टीस्पून ही डालिए। अगर आपके पास साफ का फंगिसाइड पाउडर नहीं है तो आप बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं, ये भी एक फंगिसाइड का काम ही करता है। और आपने एक ध्यान ये रखना है कि आपने बेकिंग पाउडर नहीं डालना है, क्योंकि बेकिंग पाउडर में बहुत सारे केमिकल मि-, मिले होते हैं जिससे हमारे Plant में नुकसान पहुंचते हैं, इसलिए आप बेकिंग पाउडर मत डालिए, बेकिंग सोडा डालिए। और फंगस इसलिए लगता है गुलाब में, क्योंकि गुलाब और Plant की तरह हार्डी Plant नहीं होता है, ये इसमें खाली कांटे ही होते हैं, इसलिए इसको आप हार्डी Plant मत समझिए। ये बहुत ही नाजुक Plant होता है, इसलिए ये जल्दी बीमार हो जाता है, इसमें फंगस लग जाते हैं, इसमें insect का अटैक सबसे ज़्यादा होता है, इसीलिए हमको इसकी बहुत केयर करनी पड़ती है गुलाब की। और गुलाब में बहुत अच्छे अच्छे फूल इसीलिए आते हैं क्योंकि जो नाजुक चीज़ होगा उसमें बहुत अच्छे अच्छे फूल आते हैं। अब बात करेंगे तीसरे स्टेप में, मतलब तीसरा हमारे पास फर्टिलाइजर क्या है। अगर आपके पास बेकिंग सोडा भी नहीं है और साफ वाला फंगिसाइड पाउडर भी नहीं है तो आप हल्दी ले सकते हैं। हल्दी तो सब घर में ही होती है आजकल, तो आप एक टीस्पून हल्दी लेके उसको 200 से 300 एम एल पानी में अच्छे से मिला लेना है। मिलाने के बाद आप इसको स्प्रे बोतल में भर लीजिए। अगर आपके पास स्प्रे बोतल नहीं है तो पहले से बच्चों को चम्मचों से पानी पिलाया जाता था, वैसे आप भी अपने अपने Plant को बच्चों की तरह जैसे छोटे छोटे चम्मच से पानी डालिए, इसकी टहनी में डालिए, इसकी जड़ों में डालिए, मतलब चारों ओर इसका अच्छे से इसमें ये पाउडर मिलना चाहिए, कहीं पे भी बचना नहीं चाहिए। अगर थोड़ा सा ये बचेगा तो फंगस इसमें और लग जाएगा, इसलिए आप इसको चारों ओर अच्छे से डालिए। और हल्दी एक ऑर्गेनिक चीज़ है, इससे हमारे Plant को कोई नुकसान नहीं पहुंचता है। जैसे जब कभी हमारे हाथ पैरों में कहीं पे लग जाती है तो हम भी हल्दी वाला दूध पीते हैं जल्दी रिकवर करने के लिए, तो उसी प्रकार अपने Plant में भी हल्दी डालिए। हो सकता है कि इससे Plant जल्दी रिकवर करे और इसमें पत्ती आनी स्टार्ट हो जाए। और पत्ती आने के बाद हमने एक काम ये करना है कि इसमें नाइट्रोजन खाद डालनी है, कच्ची वाली नाइट्रोजन खाद नहीं डालनी है, पक्की वाली डालनी है जो मतलब हल्की पक पक जाती है, मतलब जिसमें पानी बहुत कम होता है वाली डालनी है। नाइट्रोजन से हमारे पत्ते को ग्रो करने में मदद करेगा और पत्तियां ग्रो होंगी तो उसके बाद हमारा Plant फ्लावरिंग भी जल्दी करेगा। और जब इसमें जैसे फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाएगी तो मैं इसमें नाइट्रोजन खाद नहीं डालूंगा, उसके बाद मैं इसमें डालूंगा डीएपी खाद डालूंगा, डीएपी के तीन चार दाने डाल लूंगा, उसके बाद पानी डाल लूंगा। मतलब जब इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट होती है तो इसमें इसका पानी ही मेन फूड होता है, ना कि आप नाइट्रोजन खाद डाल रहे हैं तो वो उसका मेन फूड है। इसका ये कोई फूड नहीं होता है इसका, ये खाली पत्तियां बढ़ाने के लिए होते हैं नाइट्रोजन खादें। आप इसमें लिक्विड फर्टिलाइजर भी डाल सकते हैं और डीएपी भी डाल सकते हैं, और पानी तो इसमें चाहिए ही चाहिए, तभी इसमें अच्छे अच्छे फूल खिलेंगे। अपने Rose Plant की फंगस और Papteside से केयर करने के बाद हम इसे अब शेड में रखेंगे जब तक कि इसमें पत्तियां ग्रो नहीं हो जाती हैं। जब इसमें पत्तियां ग्रो हो जाएंगे हम तभी इसको धूप में रखेंगे। और ऐसा नहीं है कि इसको आप डार्क लाइट में रख दें, जहाँ पे हल्की लाइट आ रही है वहाँ पे आप इसको रख सकते हैं, क्योंकि पत्ती ग्रो करने के लिए लाइट भी बहुत ज़रूरी होती है, इसलिए आप इसको लाइट में रखिए, डार्क रूम में मत रखिए। अगर आपको लगता है कि मेरी बताई हुई इन्फॉर्मेशन आपको अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करनी चाहिए तो आप मेरी वीडियो को शेयर कर सकते हैं। होप करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए। बेल आइकन दबाने से ये होगा कि आपको मेरी नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। चलिए मिलते हैं ऐसे किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए till then bye bye, take care.